तो जहें दुस्तो मेरा नाम है अतुल और स्वागत आपका अपने यूटुब चैनल अतुल टेग बजार में दूस्तो रियल मी बन में मुझे कलरोई 6 बेटा अपडेट में मिल चुका था इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत सारे वीडियो बनाये थे क्रोमा बूश्ट के कंपेरिजन और यहां पर सुपर वीडियो मैंने बताया थे और यहां पर आपको दे दूँगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप देख सकते हो कि 8.35 बर्जन मुझे मिल चुका है और यहां पर बहुत सारी डिमांड थी लोगों की बहुत सारे यहां पर दूस्तों इस वीडियो में यही बात करेंगे जी केम कौन सा अच्छा वर्क करता है तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर से अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्ली से सब्सक्राइब कर लेजेगा बेल आइकान भी प्रेस कर दीजेगा तो यह कि जी केम मुझे लगा है वह मैं अपसे उसके साथ सेर कर रहा हूं तो यहां पर अगर आप उपन करोगे तो यहां पर आपको स्लो मोशन पैनरोमा मोड पोर्टेट मोड भी मिल जाएगा देखने के लिए जो पोर्टेट मोड जी केम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ह है सबसे ज्यादा इसलिए यूज होता है तो यहां पर अगर आप सेटिंग में जाओगे तो यहां पर वीडियो में भी सेटिंग कर सकते हो और आपके जो फोटोज है उसमें भी आप सेटिंग कर सकते हो तो यहां पर आपको जो रेर कैमरा उसमें 8.3 मेगा पिक्सल की मोड है उससे आप आउन कर दीजेगा और बात कर रहा था मैं वीडियो की इस चीक एम से आप बैक केमरे में 1080p और फ्रंट केमरे में 720p की रिकॉर्डिंग कर सकते हो तो यहां पर दोस्तों चलिए जान लेते हैं इसके फीचर के बारे में तो दोस्तों यहां पर पोट्रेट मो सेर करूंगा तो यहां पर दोस्तों आपको मैं कुछ फोटो बता देता हूं जो कि मैंने इस जीकेम से लिये हैं पोट्रेट मोड में तो यह जो सेंपल है दोस्तों यह मैंने जीकेम के फ्रंट केमरे से लिया है पोट्रेट मोड में तो यहां पर एक चीज मैं आपको बता तो HDDXन है Gcam का वो front camera के लिए और रेर camera के दोनों के लिए बहुत अच्छा काम करता है और जो skin tone है वो artificial नहीं लगती बहुत ही real लगती यहां पर और यहां पर जो white balance है और color saturation है बहुत ही अच्छा रहता है तमदार रहता है Gcam में यह photo मैंने indoor में लिए है आप देख सकते एक normal photo left side वाली और right side वाली जो photo है वो ported mode में लिए गई है Gcam से यह photo मैंने rare camera से outdoor condition में लिए है आप देख सकते हो दोस्तों जो right side वाली photo वो normal photo है उसमें कुछ भी अच्छा नहीं लगता है लेकिन आप जैसे ही left वाली photo को देखतो है जो ported mode है तो यार ऐसा काम करता है जैसे कि DSLR camera से हमने photo कीची होगी Gcam दोस्तों यहां पर ported mode बहुत अच्छा सो किया है Gcam में इस Gcam से दोस्तों आप slow motion वीडियो पर record कर सकते हो 120 fps पर है तो यहां पर realme आपको slow motion वीडियो नहीं मिलता है बट इस Gcam में आप slow motion वीडियो 120 fps पर record कर सकते हो यह किछ मैंने वीडियो record किया था आप देख सकते हो slow motion वीडियो का मज़ा उतना नहीं आएगा बट realme 1 में slow motion सपोर्ट नहीं करता है पर Gcam के थुरू आप at least slow motion वीडियो तो निकाली सकते हो और यहां पर दोस्तों आपको यहां कर रहे हैं पर टैप करोगे तो यहां पर video stabilization का option भी आपको मिल जाएगा जहां पर आपको Gcam की तरफ से मिलता है तो यहां पर बीच में tap करोगे तो यहां पर stabilization का option आ जाएगा अगर आप stabilization पर क्लिक करोगे तो कुछ देर में आपको stabilize video मिल जाएगा यह एक अलग sample है जो कि मैंने slow motion वीडियो लिया था यहां पर Gcam के थुरू तो इस Gcam के थुरू आप slow motion video record कर सकते हो यह बहुत अच्छी बात है यह वीडियो मैंने front camera से Gcam के front camera से record किया है देख सकते हैं आप यहां पर आपको image stabilization का कोई option नहीं मिलता है बट अगर आप वीडियो recording करने के बाद अगर आप यहां पर stabilization में जाओगे तो तो मिनिट में आपका जो वीडियो है वो stabilize हो जाएगा यहां पर आपको options मिल जाते हैं अब यहां पर मैं और आपको खुदी फर्क नजर आजाएगा जो मैंने पहले वीडियो बताया था उससे और इसमें यहां पर stabilization बहुत अच्छा है और यह वीडियो मैंने इस Gcam के front camera से लिया है तो आप video quality देख सकते हों यहां पर 720p पर आप front camera से भी video recording कर सकते हो तो दोस्तों यह थी information realme 1 में Gcam के regarding और sadly जो एक feature है वो भी important है night side वाला वो work नहीं कर रहा है वो इसमें नहीं है और other camera में था but work नहीं कर रहा है बहुत से issues आ रहे है तो जल्दी यह issue भी solve हो जाएंगे और आपके लिए मैं एक नया Gcam लेगा होंगा जिसमें सारे features काम करेंगे तो बस दोस्तों इस वीड और यह बंदे मतरम